दोस्तों, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि Mankind फार्मा लिमिटेड कंपनी के ipo में दूसरे दिन तक कितना सब्सक्रिप्शन हो चुका है। साथ ही साथ इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं कि इस ipo का ग्रे मार्केट में आज के दिन क्या प्रीमियम चल रहा है। मेरा नाम है shubhansh chaurasia, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों, सबसे पहले डिटेल की बात करें तो पच्चीस से सत्ताईस के बीच ये ओपन है अप्लाई करने के लिए। दस सौ छब्बीस से दस सौ अस्सी रुपये के बीच इसका प्राइस बैंड रखा गया, यानी एक हज़ार अस्सी रुपये में आपको एक शेयर अलॉट होगा। तेरह शेयर एक लॉट में होंगे। इशू साइज की बात करें तो करीब तैंतालीस सौ छब्बीस करोड़ का ये टोटल इशू, यानी काफी बड़ा इशू आ रहा है और ऑफर फॉर सेल के जरिए आ रहा है, यानी कोई भी डायरेक्टली रूप से कंपनी के पास पैसा नहीं जाएगा। जो पुराने शेयर होल्डर्स हैं या प्रमोटर्स हैं उनको यहाँ यहाँ पर मुनाफा होने वाला है। इशू टाइप की बात करें तो बुक बिल्ड इशू होगा, B S E N S E दोनों पर ही लिस्ट होगा। पैंतीस परसेंट का रिटेल रिजर्वेशन देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर अगर बात करें दूसरे दिन तक के सब्सक्रिप्शन की तो क्यूआईबी कैटेगरी में one point eight six time subscription हो चुका है, एनआईए कैटेगरी में one point zero two times ये ipo भरता हुआ नजर आ रहा है। दोस्तों इन दोनों ही कैटेगरी में पहले और दूसरे दिन मामूली सा सब्सक्रिप्शन होता है, लेकिन तीसरे दिन भारी भरकम सब्सक्रिप्शन देखने को मिलता है। तो कल का दिन इन दोनों ही कैटेगरीज के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। वहीं रिटेल कैटेगरी की बात करें तो zero point two five times ये ipo सब्सक्राइब हुआ है, यानी कि काफ़ी कम सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है। अगर रिटेल एप्लीकेशंस की बात करें तो अभी तक दो लाख बारह हज़ार चार सौ उनहत्तर एप्लीकेशन आती हुई नजर आ रही हैं। दोस्तों यहाँ पर काफ़ी कम सब्सक्रिप्शन हुआ है, लेकिन कल के दिन आपको यहाँ पर ये रिटेल में पूरा भी भरता हुआ नजर आ सकता है। अब दोस्तों प्रीमियम की बात करें तो आज के दिन प्रीमियम यहाँ पर छियासठ से अड़सठ रुपए के बीच चलता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि दस सौ अस्सी रुपये में आपको एक शेयर यहाँ पर मिलेगा। अड़सठ रुपए के प्रीमियम के साथ आज के दिन ये ipo करीब करीब यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्यारह सौ अड़तालीस रुपये पर लिस्टिंग के संकेत देता हुआ नजर आ रहा है, यानी कल से इसका प्रीमियम कम हो गया है। कल के दिन प्रीमियम करीब अस्सी, अ, अट्ठासी रुपये के आसपास चलता हुआ नजर आ रहा था, लेकिन आज के दिन ये प्रीमियम कम होकर करीब अड़सठ रुपये तक पहुंच गया है। दोस्तों ये वेरिएशन चलता रहेगा, लेकिन दोस्तों मैंने आपको बताया भी है कि इसमें आप शॉर्ट टर्म में कम लिस्टिंग गेन यानी पाँच दस परसेंट की लिस्टिंग गेन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये ipo काफ़ी अच्छा मुनाफा देने की क्षमता रखता है, क्योंकि इसमें काफ़ी बढ़िया फाइनेंशियल और पिछले चार सालों में तो ज़बरदस्त ग्रोथ इस शेयर में देखने को मिल रही है, इस कंपनी में देखने को मिल रही है। तो दोस्तों आप अपने हिसाब से, अ, फैसला ले सकते हैं। अ, जहाँ तक मेरी बात करें तो मैंने इस ipo में अप्लाई किया है, एक लॉट ही किया है, लेकिन ज़रूर किया है, लॉन्ग टर्म के लिए मैंने यहाँ पर किया है। तो दोस्तों आप अपना फैसला खुद ले सकते हैं। ये जानकारी केवल इन्फॉर्मेशन पर्पज थी। I think video पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर जरूर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।